जय हिंद दोस्तों, क्लास सिक्स की NCERT हमने पूरी कवर कर ली है। ना हम लोग क्लास सेवन्थ की NCERT करेंगे हिस्ट्री की, और इसी तरह से सभी सब्जेक्ट की करेंगे। और इसके अलावा topic wise previous year question भी मैं कर रहा हूँ। लास्ट के लेक्चर में मैंने हड़प्पा सभ्यता पर करीब चालीस से पचास सवाल जो कि UPSC के डिफरेंट एग्जाम्स में पूछे गए हैं वो सारे कवर किए पूरे डिटेल के साथ। और देखिए, जब भी मैं कोई टॉपिक लेता हूँ तो उसके सारे के सारे क्वेश्चन ले लेने के बाद ये होता है कि कोई भी टॉपिक उसका नहीं छूटता। तो इस तरह से काफ़ी सारे क्वेश्चन रिपीट भी करते हैं, आप उन वीडियो लेक्चर्स को जरूर देखिए। यहाँ हम लोग बात करेंगे क्लास सेवन्थ के हिस्ट्री के ऊपर। और ये देखिए आवर पास्ट की सीरीज आती है, इसका फर्स्ट पार्ट हमने कवर किया जो कि क्लास सिक्स की हिस्ट्री थी। ना ये क्लास सेवन्थ इसलिए ये पार्ट टू लिखा हुआ है, और ये क्लास सेवन्थ की NCERT की न्यू वाली बुक है। सो, जो हमारी पुरानी टेक्निक थी हम लोग उसी तरह से करेंगे। सबसे पहले टेक्स्ट को करेंगे, उसके बाद बीच बीच में UPSC के डिफरेंट एग्जाम्स के Previous Year Question को करते चलेंगे, because previous year question is the key, और यही हम लोग करते भी आ रहे हैं। नाउ देखते हैं पहले यहाँ पे क्या हमारे कंटेंट्स में है। तो यहाँ पे टोटल चैप्टर की अगर मैं बात करूँ तो टेन चैप्टर देखने को मिलेगा, और क्लास सिक्स की हिस्ट्री में ट्वेल्व चैप्टर थे। पहला चैप्टर है tracing changes through a thousand year, यानी हज़ार सालों तक हम लोग चेंजेस देखेंगे कि क्या क्या बदलाव देखने को मिला, नए नए राजा आते हैं और उनके साम्राज्य के विषय में समझेंगे। उसके बाद दिल्ली के सुल्तान्स के विषय में, फिर आएंगे मुगल एम्पायर के बारे में, और रूलर्स एंड बिल्डिंग के बारे में देखेंगे, town trader and craft person, tribe nomads and settle communities की बात करेंगे, और डिवोशनल पाथ की बात करेंगे बेसिकली भक्ति मूवमेंट की, और रीजनल कल्चर यानी किस तरह से मुगल डायनेस्टी के डिसइंटीग्रेशन के बाद जो रीजनल कल्चर वगैरह डेवलप हुए वो देखेंगे, और एटीन सेंचुरी के पॉलिटिकल फॉर्मेशन की बात करेंगे। तो बेसिकली ये वाली जो बुक है आपकी मेडिवल हिस्ट्री से डील कर रही है। सो, हमारा पहला चैप्टर है tracing changes through a thousand year thousand years, यानी हज़ार सालों में कौन कौन से बदलाव यहाँ पे देखने को मिले वो हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं। सबसे पहले पैराग्राफ की बात करें तो हमें दो मैप्स के बारे में बताया जा रहा है। जो दो मैप हैं वो अलग-अलग कार्टोग्राफर के द्वारा बनाई गई हैं। कार्टोग्राफर का मतलब होता है वैसा व्यक्ति जो मैप्स बनाता है, ओके, उन्हें कार्टोग्राफर कहते हैं। ये इंग्लिश के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। सो, हमारे पास यहाँ पे दो मैप दिए गए हैं। पहला देखिए ये मैप वन है और अगले पेज में हमें मैप टू के विषय में दिया गया। पहला जो मैप है वो बताया जा रहा है कि अल, यहाँ पे देखिए अल इदरीसी के द्वारा बनाया गया है मैप वन, और सेकंड वाला जो मैप है वो फ्रेंच कार्टोग्राफर के द्वारा बनाया गया है, और काफ़ी टाइम गैप भी देखने को मिलता है। पहला वाला बनाया गया 1154 में और दूसरा पाँच छः सौ सालों बाद बनाया जा रहा है। तो यही हमें बताया जा रहा है, ये आपसे कोई पूछेगा नहीं, डायरेक्टली फैक्चुअल क्वेश्चन नहीं आएंगे, बट ये आपको समझाने की कोशिश की जा रही है किस तरह से पॉलिटिकल मैप में बदलाव देखने को मिलता है। तो ये देखिए, ये यहाँ पर आपको कहीं से भी पता नहीं चलेगा कि, क्योंकि ये काफ़ी पुराना मैप है तो हो सकता है उस टाइम पर जोग्राफिकल फीचर्स थोड़े अलग हों और जो रीजन्स के नाम है, जो क्षेत्रों के नाम है वो अलग अलग हों, और ये स्पष्ट भी हो रहा है मैप से। और अगर सेकंड मैप की बात करो तो ये काफ़ी बाद में बनाया गया है। अगर आप देखें सेवनटीन ट्वेंटीज़ के दशक में बनाया गया, तो काफ़ी सारे रीजन्स यहाँ पे हमें समझ में आएंगे। आ, जैसे अगर यहाँ पे आप देखें तो कुछ एरिया जो हमारे नाम, जैसे यहाँ पे कन्नौज के विषय में बताया गया, जो आज के डेट का कन्नौज है उत्तर प्रदेश में, और भी कुछ शहर हैं जो देखने पे लग रहा है कि हाँ ये भारत का मानचित्र है।
तो अब इस मैप का फ़ायदा क्या था और ये मैप बनाने की क्या ज़रूरत पड़ती थी? तो इसके पीछे का रीज़न सिंपल ये है कि जो यूरोप और बाकी, जैसे अगर आप देखें अरब पेनिनसुला में, वहाँ के जो लोग हैं वो व्यापार करते थे और ये व्यापार हज़ारों सालों से चला आ रहा है। हमने हड़प्पा सभ्यता की भी बात की, उस टाइम पर भी हमने देखा कि व्यापार चल रहे हैं और काफ़ी बाद तक ये व्यापार चलते रहे। तो इस वजह से मैप की ज़रूरत पड़ती होगी। सो दोस्तों, हमने देखा मैप में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंसेस देखने को मिल रहे हैं। मैं भी इसके पीछे का रीज़न ये हो, उन्हें एग्जैक्ट आइडिया नहीं, उन्हें उन, उनके पास कोई खास डेटा वगैरह नहीं होते थे, जगहों के नाम पता नहीं होते थे, तो इस वजह से मैप में एरर बहुत ही कॉमन बात है। और हम लोग देखेंगे कि क्योंकि सेवनटीन हंड्रेड से पहले तक अगर आप देखें तो कोई खास सही मैप बनाना बहुत ही मुश्किल था। ना हम लोग बात करेंगे टर्मिनोलॉजीज़ के ऊपर। देखिए, मैंने आपको पहले भी बताया है, अगर आपको याद हो, क्वेश्चन भी आया C D S two twenty twenty two में, उसमें पूछा गया था कि मुस्लिम के लिए कौन-कौन से वर्ड यूज़ किए जाते हैं। तो उस टाइम पे भी हमने देखा था कि चाहे वो बात हो हिंदू, हिंदू वर्ड की या मुस्लिम वर्ड की, तो इनके मीनिंग काफ़ी अलग थे। आज की डेट में ये रिलीजियस कोनोटेशन डिनोट करता है, बट काफ़ी ज़्यादा इनके मायने अलग अलग थे। तो इसी तरह से अगर हम लोग बात करें यहाँ पे हिंदुस्तान वर्ड की, तो आज की डेट में हम लोग इसे इंडिया से रिप्रेजेंट करते हैं कि इंडिया अर्थात हमारा प्यारा देश भारत, और ये हिंदुस्तान भी कहलाता है। लेकिन ये जब टर्म यूज़ किया गया थर्टीन सेंचुरी में मिन्हास सिराज के द्वारा, मिन्हास ए सिराज के द्वारा, जो कि एक क्रोनिकल ऑथर भी थे, पर्सियन, पर्सिया से आए थे, और ये जो डिनोट करते हैं हिंदुस्तान को, तो इनका मतलब होता है कि पंजाब, हरियाणा और गंगा और यमुना के दोआब के बीच का एरिया। ठीक है, बेसिकली ये रिप्रेजेंट करना चाहते थे कि जो दिल्ली के सुल्तान से, जो दिल्ली के राजा हैं, उनके पास के, उनके अंडर के जो एरियाज हैं उन्हें रिप्रेजेंट किया जा रहा था हिंदुस्तान के द्वारा। लेकिन जो ये टर्म है वो शिफ्ट होने लगा। हमें भी पता है कि एरिया जो है वो राजा बढ़ाते गए काफ़ी, बीच के भारत में मिडिवल पीरियड में हमने देखा कि किस तरह से एरिया चेंज होते गए। लेकिन फिर भी ये जो हिंदुस्तान जो टर्म है वो कभी साउथ इंडिया को इंक्लूड नहीं करता था। By contrast in the early sixteen century Babur use Hindustan to describe the geography, fauna and the culture of the inhabitants of the subcontinent. यानी हमें पता है कि जो 1526 में बाबर आते हैं भारत, तो उस टाइम पे क्या होता है, वो हिंदुस्तान को किस बात से रिप्रेजेंट करता है, ज्योग्राफी को, फोना और यहाँ के जो कल्चर हैं भारत देश के, उन चीज़ों को रिप्रेजेंट करने के लिए हिंदुस्तान वर्ड बाबर के द्वारा यूज किया जाता है। और हम लोग बाद में देखेंगे भी कि किस तरह से जो अमीर खुसरो हैं, जो कि फोर्टीन सेंचुरी के काफ़ी विख्यात कवि हैं, और ये भी वर्ड हिंद का किस तरह से यूज़ करते हैं और किन-किन एरिया को शामिल किया जाता है। तो देखिए वर्ड एक ही है, लेकिन किस तरह से हम लोग देख रहे हैं कि अलग-अलग मायने ये टर्म रख रहा है। कभी तो यहाँ पे बात की जा रही है कंप्लीट भारत की, और कभी कभी बात की जा रही है सिर्फ नॉर्दर्न रीजन की, जहाँ पे दिल्ली सल्तनत एग्जिस्ट करती थी। आ, लेकिन इतनी बात तो स्पष्ट है कि जो टर्म हिंदुस्तान है वो पॉलिटिकल और नेशनल मीनिंग को नहीं कोनोटेट करता था जैसे आज के डेट में किया जाता है।
इसी तरह से एक और टर्म की बात करते हैं फॉरेनर की। तो आज के डेट में फॉरेनर का क्या मतलब? अगर आप इंडिया के कंटेक्स्ट से सोचे तो फॉरेनर कौन है? जो भारत का नागरिक नहीं है, someone who does not belong to India, right, ये फॉरेनर कहलाता है। लेकिन अगर आप हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से देखें तो फॉरेनर का मतलब ये होता था कि जो किसी गांव में या किसी पर्टिकुलर एरिया में वो पहली बार वो स्ट्रेंज हो, यानी किसी बाहर जगह से आया हो जो सोसाइटी और कल्चर का पार्ट ना हो। कहने का मतलब क्या है, देखिए अगर हिंदी में हम लोग देखें तो परदेसी टर्म रिप्रेजेंट किया जाता है और इसी तरह फारसी फारसी वर्ड है अजनबी, इन दो वर्ड्स को रिप्रेजेंट किया जाता है जो उस एरिया का उस सोसाइटी से बिलोंग ना करता हो या फिर उस कल्चर का ना हो। A city dweller therefore might have regarded a forest dweller as a foreigner, यानी एक जो सिटी ड्वेलर है जो शहरों में रहता है वो उसे रिगार्ड किया जाएगा फॉरेस्ट ड्वेलर के द्वारा एज अ फॉरेनर। यानी जो शहरों में रहने वाले लोग हैं और वहाँ अगर कोई फॉरेस्ट से रहने वाला लोग पहुँच जाता है तो फॉरेनर कहलाएगा। लेकिन जब दो प्रेजेंट दो सेम गांव में सेम जो किसान है, एक ही गांव के दो किसान अगर रहते हैं तो वो फॉरेनर नहीं कहलाएंगे, भले ही उनके कास्ट में डिफरेंस हो, भले ही उनके रिलीजियस में डिफरेंस हो। तो आप बात को समझ पा रहे हैं, कहने का मतलब ये है कि ये जो फॉरेनर टर्म हम लोग यूज़ करते हैं ये किसी ये पॉलिटिकल कंटेक्स्ट में आज के डेट में यूज़ करते हैं कि जो भारत का ना हो, जो या किसी पर्टिकुलर जो हमारे देश का ना हो, इस तरह से हम लोग फॉरेनर टर्म को यूज़ करते हैं। लेकिन अगर आप हिस्ट्री के कंटेक्स्ट में देखें तो एक गांव में मान लीजिए लोग रहते हैं और किसी बाहर से, मान लीजिए सिटी है और यहाँ पे फॉरेस्ट है, फॉरेस्ट का कोई लोग आया, भले ही वो उसी के बगल का एरिया का हो, बट वो फॉरेनर कहलाएगा। इस तरह से चीज़ें मीनिंग जो है वो रिप्रेजेंट किए जाते थे। और भले ही वो शहर के दो अलग अलग लोग हों, भले ही उनके जो डिफरेंसेस है, रिलीजियस डिफरेंस हो, कास्ट डिफरेंस हो, सोसाइटल डिफरेंस हो, बट फिर भी वो फॉरेनर नहीं माने जाएंगे। सो, हमने लास्ट क्लास में बात की थी, जो हमने सिक्स क्लास की जब NCERT कर रहे थे तो गुप्ता डायनेस्टी के बारे में समझा था हमने, हर्षवर्धन की किताबें देखी, हर्षवर्धन की बायोग्राफी को समझा। लेकिन अब हम लोग बात करेंगे 700 से 1715 की, यानी रफली अगर आप देखें तो सेवन सेंचुरी का टाइम पीरियड था हर्षा का, और उसके बाद का टाइम हम लोग देखेंगे। सो, हमने बात की है इतिहास के संदर्भ में, जिस भी चीज़ पर हम लोग बात करते हैं उसका कोई ना कोई फाइंडिंग होती है, उसके बाद हम उन कंक्लूजन तक पहुंचते हैं कि किस तरह की लाइफ स्टाइल रही होगी या लोग किस तरह का जीवन जीते होंगे। तो अगर हम लोग बात करें जैसे हड़प्पा सभ्यता की या वैदिक सभ्यता की, जो कि काफ़ी सालों पहले, हज़ारों सालों पहले देखने को मिलती है, तो उस टाइम पर जो हम लोग रिलाई करते हैं वो मेनली फाइंडिंग्स होती है, जैसे पोट्री हो गई, स्कल्पचर हो गई, इन चीज़ों पर रिलाई करते हैं क्योंकि कोई भी राइटिंग देखने को नहीं मिलती। इवन हमें पता है कि हड़प्पा सभ्यता में अगर कुछ लिखा भी जाता होगा स्क्रिप्ट में तो वो हमारे पढ़ने योग्य नहीं है और अभी तक डिसाइफर नहीं किया गया है। तो इसी तरह से जब हम लोग बात करें यहाँ पे हिस्टोरिकल कंटेक्स्ट में तो ठीक है, एंशिएंट इंडिया में हमने बहुत सारी चीज़ें नहीं देखी, हमने बस मेनली हम लोग रिलाई किए कि कौन कौन सी चीज़ें एक्सकेवेट हुई उसके बेसिस पे। लेकिन जब हम लोग मेडिवल इंडिया की बात करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें राइटिंग में रही हैं और केवल कॉइन, इंस्क्रिप्शन इन चीज़ों पर रिलाई नहीं करेंगे, रिटर्न चीज़ें जो आर्काइव्स होती हैं, जो रिटर्न रिकॉर्ड्स होते हैं, उन चीज़ों पर भी बात करेंगे।
सो, अगर बात करें हम लोग थर्टीन सेंचुरी की तो देखिए पेपर जैसे कि मैंने आपको बताया था चाइना ने बहुत पहले ही पेपर को इन्वेंट कर लिया था, वहाँ के लोग यूज़ तो कर रहे थे, बट इंडिया में अगर आप देखें तो ट्वेल्थ थर्टीन सेंचुरी तक ज़्यादातर चीज़ें मैनुअल स्क्रिप्ट के अंदर ही लिखी जा रही थी, पेड़ वगैरह के बार्क्स में, छालों में लिखे जा रहे थे। आ, लेकिन अगर आप देखें तो थर्टीन सेंचुरी के में पेपर काफ़ी डिमांडेबल होता है, काफ़ी महंगा होता है, लेकिन फोर्टीन सेंचुरी तक आते आते ये ईजिली अवेलेबल होने लगता है। सो मैनुअल स्क्रिप्ट की हमने बात की, जो चीज़ें लिखी जाती हैं पेड़ वगैरह के छालों में, उसे वेल्दी पीपल्स के द्वारा कलेक्ट किया जाता था मोनेस्ट्रीज टेंपल में, और इसे लाइब्रेरी और आर्काइव्स में रखा जाता था। देखिए आर्काइव का मतलब समझ लीजिए, एक ऐसी जगह जहाँ पे जो डॉक्यूमेंट हैं या जो मैन्यू स्क्रिप्ट है उन्हें स्टोर किया जाता है। बेसिकली जो पेपर्स हैं, जो हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स हैं, उन्हें स्टोर किया जाता है। और today all national state government have archives where they keep all their old official records of course. तो यहाँ पे हर आज आज के डेट में अगर आप देखें तो हर देश के और स्टेट गवर्नमेंट के पास आर्काइव्स होती हैं, और अब तो ये चीज़ें ऑनलाइन स्टोर की जाने लगी ताकि बाद में भी जो डेटा वगैरह उन्हें निकाला जा सके। सो दोस्तों, जब हम लोग बात करें मेडिवल इंडिया की, यानी ट्वेल्थ सेंचुरी के स्टार्टिंग की, तो उस टाइम पे प्रिंटिंग प्रेस ऑफ कोर्स नहीं थी। भारत में अगर हम लोग देखें तो काफ़ी बाद में पुर्तगालियों को श्रेय दिया जाता है कि प्रिंटिंग प्रेस लाने का इंडिया में, और तो इस तरह से काफ़ी बाद में देखने को मिलता है फिफ्टीन सेंचुरी के बाद में। लेकिन जब हम लोग बात करें ट्वेल्थ थर्टीन सेंचुरी की तो कोई प्रिंटिंग प्रेस नहीं थी, तो मैन्यूस्क्रिप्ट को हाथों से कॉपी किया जाता था। तो आपको पता होगा जब जब हमारे स्कूल टाइम पर हमारे दोस्त हम की कॉपियाँ ले आते थे हम लोग और होमवर्क और बाकी चीज़ें कॉपी करते थे, तो कहीं कहीं पर तो पता ही नहीं चलता था क्या लिखा हुआ है, तो उसे कुछ और लिख देते थे कि एक ही वर्ड तो अलग रहेगा। इसी तरह का यहाँ पे भी हमें देखने को मिलता है मेडिवल हिस्ट्री में भी कॉपी वगैरह लाई जाती हैं और लिखी जाती हैं, मैन्यूस्क्रिप्ट को उतारा जाता है हाथों से, लेकिन कुछ एरर्स भी देखने को मिलते हैं, ऑफकोर्स कुछ मिनिमल एरर देखे जाते हैं। सो, चूंकि ये सारी चीज़ें उस टाइम पे हाथ से लिखी जाती थी तो कैलीग्राफर की काफ़ी डिमांड रहती थी, और कैलीग्राफर एक जो हस्तकला में जो लिखने में निपुण होते हैं उनकी काफ़ी वैल्यू भी की जाती थी। तो यहाँ पे अगर आप देखें कैलीग्राफर जो हाथ से लिखते हैं, इनमें अलग अलग तरह के ये फॉन्ट सीखते हैं। जैसे हमें पता है ना कंप्यूटर के अंदर फॉन्ट होता है, अलग अलग तरीके से जो लिखावट लिखी जाती है उस तरह की ये प्रैक्टिस करते थे। तो अगर आप फिगर में देखेंगे तो देखिए यहाँ पे राइटिंग्स जो लिखी गई है पर्शियन और अरेबिक लैंग्वेज में different kind of hand writing का यूज़ किया जा रहा है। अगर आप देखें नस्तालिक जो होती है लेफ्ट साइड में, ये इमेज देखिए, ये ये कर्सिव राइटिंग और इसे लिखना थोड़ा सरल है। लेकिन अगर आप सिकस्ते देखें ये वाली राइट वाली इमेज में, एक सेकेंड, यस, तो यहाँ पे ये देखिए सिकस्ते, इसे लिखना ज़्यादा डिफिकल्ट है और ये नस्तालिक है, नस्तालिक फॉन्ट है, तो इसे लिखना ज़्यादा सरल होता था। तो इस तरह के डिफरेंट तरीके के फॉन्ट का यूज किया जाता था। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो सिकस्ते जो है वो ज़्यादा डिफिकल्ट है और नस्तालिक इसके मुकाबले थोड़ा ईजी है लिखना। सो इस क्वेश्चन को देखिए, ये सिविल सर्विसेज 1996 का क्वेश्चन है। आपसे पूछा जा रहा है नस्तालिक क्या था। एक पर्शियन स्क्रिप्ट था जो कि मिडिवल इंडिया में यूज होता था। एक तानसेन के द्वारा राग कंपोज किया गया था। मुगल एम्पायर जो सेस लिवाई करते थे, जो एक्स्ट्रा सेस लगाते थे टैक्सेस के ऊपर, वो था, या मैनुअल कोड ऑफ कंडक्ट था उलेमा के द्वारा। तो हमने देखा ये क्या है, एक पर्शियन स्क्रिप्ट है जो कि मिडिवल इंडिया में यूज़ की जाती है, जिसे क्या कहते हैं, नस्तालिक।
और सिकस्ते भी हमने देखा। सो ये देखिए सेवेंथ क्लास के NCERT के बॉक्सेस से सिविल सर्विसेज में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये भी ध्यान रख लीजिए, हो सकता है नस्तालिक पर प्रश्न बना है तो आगे चल के सिकस्ते पर भी सवाल बने। और तो ये बात आपको ध्यान रखनी है कि ये एक लिखने का तरीका है, हस्तलेखन प्रणाली है। सो, दोस्तों जब इस तरह की चीज़ें लिखी जाती हैं, जैसे स्क्राइब्स लिखते हैं, जब इन चीज़ों को मैन्युस्क्रिप्ट को दोबारा दोहराते हैं तो होता क्या है, एक वर्ड की गड़बड़ी गड़बड़ी की जाती है तो आगे चल के वो वर्ड बड़े बड़े मतलब बड़े बड़ी गड़बड़ियों में तब्दील हो जाता है और कभी कभी जो मीनिंग है वो बदल जाती है। तो ये थोड़ी प्रॉब्लम आती है क्योंकि ओरिजिनली रिटर्न चीज़ें अभी मिलना बहुत मुश्किल है। जब हम लोग बात करेंगे एलेवन ट्वेल्थ सेंचुरी की, काफ़ी बाद में दो तीन सौ साल बाद हिस्टोरियंस के द्वारा इन मैन्युस्क्रिप्ट को दोबारा लिखा गया तो ओरिजिनल मैन्युस्क्रिप्ट मिलना मुश्किल होता है। इस वजह से कभी अभी हम लोग डिपेंडेंट है किन चीज़ों पर, जो बाद के स्क्राइब जो इन चीज़ों की कॉपी करते हैं उन चीज़ों पर। और बहुत बार क्या होता है, स्वयं खुद ही जो लेखक होते हैं यहाँ पे अपनी चीज़ों को दोबारा रीराइट करते हैं और उन चीज़ों में मॉडिफिकेशन करते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पे अगर बात करें जियाउद्दीन बर्नी की, तो देखिए अगेन ये बहुत बड़े हिस्टोरियन है और इतिहासकार है फोर्टीन सेंचुरी के। इन्होंने सबसे पहली जो लिखी अपनी थर्टीन फिफ्टी सिक्स में, और इसका दूसरा वर्जन जो है, दूसरी बुक का दूसरा वर्जन दो सालों के बाद लिखा, अपना क्रोनिकल बेसिकली लिखा। तो अब इसमें क्या होता है, ये जो दो बुक्स हमने बात की, जो दो क्रोनिकल्स की बात की, ये दोनों डिफर करते हैं, और लेकिन हमें ये नाइनटीन सिक्सटीज़ तक पता ही नहीं था कि इसका पहला वर्जन भी है, कहीं लाइब्रेरी में, लाइब्रेरी कलेक्शन में गुम हो गया था, लेकिन नाइनटीन सिक्सटीज़ के दशक में पता चला। तो ऑफकोर्स बहुत बार ऐसा हुआ होगा, इतिहासकार हमें भी पता है कि जो काफ़ी पुरानी किताबें हैं वो बहुत बार सर्वाइव नहीं कर पाई, बट यहाँ से जो चीज़ें हम लोग यहाँ पे समझ पा रहे हैं कि कभी-कभी इतिहासकार स्वयं की चीज़ों को रिवाइज करते हैं, लेकिन उन चीज़ों के बारे में हमें पता हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, वो डिपेंड करता है कि वो चीज़ें सर्वाइव कर पाई हैं या नहीं। सो जियाउद्दीन बर्नी के विषय में आपको एक बात नोट कर लेनी है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तारीख़ फिरोज शाही के ये ऑथर हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत बार एग्जाम्स के अंदर पूछा गया, इवन सिविल सर्विसेज पर भी जियाउद्दीन बर्नी पर सवाल आए, वो सारे भी हम लोग कवर करेंगे। सो, दोस्तों जिस थाउजेंड ईयर की हम लोग बात कर रहे हैं 700 से 1715 तक, इसकी स्टडी करना डिफिकल्ट है हिस्टोरियंस के लिए भी, बिकॉज काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे अकर करती हैं, काफ़ी सारी चीज़ें डेवलपमेंट्स देखने को मिलते हैं और इन चीज़ों को राइट डाउन करके रख पाना भी डिफिकल्ट होता है। At different moments in the period new technology दिखाई पड़ती हैं, जैसे पर्सियन व्हील हो गई और इरिगेशन के दौरान जो यूज़ की जाती है, स्पिनिंग व्हील हो गई वीविंग वीविंग के लिए, फायर आर्म्स बनाए जा रहे थे कॉम्बैट और युद्ध वगैरह के लिए, न्यू फूड और बेवरेजेस देखने को मिल रहे थे जैसे पोटैटो, कॉर्न, चिलीज, हमें पता है पोटैटो लाने का श्रेय भारत में पुर्तगालियों को जाता है। इस तरह की चीज़ें देखने को मिल रही थी। और जितने भी न्यू इनोवेशन की हम लोग बात कर रहे हैं, ये जो विभिन्न क्षेत्रों से अलग-अलग तरह के लोग आए वो अपने साथ इन आइडियाज़ को लेकर के आए और धीरे-धीरे ये चीज़ें आप कहें, आप कह सकते हैं कि लोगों के द्वारा अडॉप्ट कर ली गई। सो यही वो पर्सियन व्हील है, यहाँ पे आप इमेज देख सकते हैं पर्सियन व्हील की।
नाउ इस क्वेश्चन को देखिए, ये सिविल सर्विसेज 2016 का है। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि मेडिवल इंडिया के इकोनॉमिक हिस्ट्री के विषय में जो अरघट्टा है ये क्या रेफर करता है। तो देखिए ये चीज़ आपको डायरेक्टली NCERT में नहीं मिलेगी, बट हमने जैसा कि देखा सेवन्थ क्लास के NCERT में पर्सियन व्हील की बात की जा रही है, तो इसका करेक्ट आंसर भी ऑप्शन सी है, water wheel used in irrigation of land. लेकिन सवाल ये उठता है कि इस पर्टिकुलर टर्म के विषय में नहीं दिया गया है, लेकिन जो पर्सियन व्हील है इस विषय के, इस विषय में हमने देखा कि पर्सियन व्हील की बात की जा रही है हमारे सेवन्थ क्लास के NCERT में। तो लेकिन आ, सवाल ये उठता है कि फिर इस तरह की चीज़ों को कैसे तैयार किया जाए। तो इस तरह की चीज़ें अगर आप ये आप डायरेक्टली देखना चाहते थे कि रोमिला थापर वाली बुक में जो काफ़ी पहले NCERT जो आती थी सेवन्थ क्लास की, उस टाइम पे ये चलाई जाती थी। और ये यहाँ पे करेक्ट आंसर हमने देखा आराघट्टा। तो इस तरह के क्वेश्चंस के लिए हम लोग कुछ नहीं कर सकते, बस यही है कि यहाँ से हम लोग लर्निंग ले सकते हैं कि इस तरह के टर्म्स पर भी क्वेश्चन बनते हैं और हमेशा ही बनते हैं इस तरह के टर्म्स के ऊपर क्वेश्चन, बट किन किन टर्म्स का प्रयोग किया जाएगा ये यहाँ से सीखने को मिलता है। और ये बहुत बार रिपीट भी किया, अभी देखिए स्टेट पीएससी के अंदर दो बार रिपीट किया, वेस्ट बंगाल पीएससी में और अदर स्टेट पीएससी में। तो यही होता है फ़ायदा Previous Year Question को अच्छे से करने का। तो एक टर्म यहाँ पर मैं आपको और बता दूँ, राहत या फिर रहगत, ये भी यूज किया जाता है। और अगर आप थोड़ा लॉजिकली सोचें यहाँ पे तो ये दो वर्ड से मिलके बना है, अरस से और घट्टा से। तो घट्टा का मतलब यहाँ पे घड़ा है और घड़ा का इस्तेमाल किया जाता होगा ऑफकोर्स पानी को भरने में, तो यहीं से ये नाम पड़ा। ना आप देखिए हम लोग जिस टाइम पीरियड की बात कर रहे हैं, जिस सेंचुरीज़ की बात कर रहे हैं, ट्वेल्थ थर्टीन सेंचुरीज़ की, यहाँ पे ग्रेजुअल क्लियरिंग देखने को मिलती है फॉरेस्ट की और एग्रीकल्चर को एक्सटेंड किया जाता है ऑब्वियसली, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे खेती की जा सके और लाइफ स्टाइल में इंप्रूवमेंट देखने को मिले। और changes in their habitat force many forest dweller to migrate. तो ऑफकोर्स ये रीज़न भी होगा कि जो फॉरेस्ट ड्वेलर है, जो जंगल में रहने वाले लोग हैं, उन्हें माइग्रेट करना पड़े। और other started tilling the land and become peasants, और उसके बाद बाकी लोग वहाँ पर टिलिंग करते हैं, खेती करते हैं और इस तरह से वो किसान बनते हैं। अब ये जो नए किसानों का ग्रुप धीरे-धीरे जो बनता जा रहा है वो रीजनल मार्केट के द्वारा इन्फ्लुएंस होगा और भी बहुत सारी चीज़ें इन्फ्लुएंस करेंगी, जैसे टेम्पल्स हो गए, मोनेस्ट्रीज हो गई, अब मार्केट्स हो गए, चिफ्टेंस हो गए। They become part of large complex society. इसके बाद ये धीरे-धीरे लार्ज कॉम्प्लेक्स सोसाइटी का पार्ट बनते जाएंगे और इन्हें टैक्सेस भी देने पड़ेंगे ताकि यहाँ पे राजा का शासन चल सके और बाकी चीज़ें भी चल सके। As a result significant economic and social differences emerged among peasant. इससे क्या हुआ कि जो सोशल डिफरेंस दिखने लगा पीजेंट्स के बीच, कुन, अ, क-, कुछ पीजेंट्स को के, के पास काफ़ी ज़्यादा लैंड है और कैटल भी वो रखते हैं और कंबाइंड आर्टिसनल वर्क भी करते हैं एग्रीकल्चर के साथ साथ, जैसे हाथ से कोई पॉटरी वर्क कर लिया या और भी कोई हथकरघे वाले काम कर लिए। तो लेकिन कुछ लोग यहाँ पे हैं जो एक साइड में लैंडलेस बन चुके हैं और भूमिहीन वहाँ पे वो, आ, लेबर कर रहे हैं दूसरे के खेतों में। और इस तरह के डिफरेंसेस देखने के कारण ऑक्यूपेशनल डिफरेंस देखने को मिलता है और इस तरह से रैंकिंग डिसाइड की जाती है जो कि जाति में सब डिवाइडेड हो जाती हैं। और ये काफ़ी सारी चीज़ों से इन्फ्लुएंस होती है, जैसे पावर हो, power influence and resources control by the member of the जाति, यानी किसी पर्टिकुलर जाति के द्वारा इन चीज़ों को कंट्रोल भी किया जाता है। और जो स्टेटस है, स्टेटस ऑफ the same जाति could vary from area to area, यानी अलग-अलग एरिया में इन जाति के स्टेटस में चेंजेस भी देखने को मिलते हैं।
अभी हमने जिन ग्रुप्स की बात की, जिस जाति की बात की, ये जो जाति है ये अपना रूल खुद बनाते हैं और कंडक्ट को, अपने मेंबर्स के कंडक्ट को खुद ही मैनेज करते हैं। लेकिन ये जो रेगुलेशन है इन्हें असेंबली ऑफ एल्डर्स के द्वारा इन्फोर्स भी किया जाता है, जो कुछ एरिया में जाति पंचायत के नाम से जाना जाता है। नाउ देखिए बात करते हैं रीजन एंड एम्पायर की। तो जो बड़े बड़े स्टेट्स हैं, large state like those of Cholas, Tughlaq और मुगल एनकम्पासेस मैनी रीजन, तो बहुत सारे क्षेत्रों को कवर करते हैं जो बड़े बड़े किंगडम है। एक संस्कृत प्रशस्ति, तो हमने लास्ट के क्लास वाले लेक्चर्स में बात भी की थी प्रशस्तियों के ऊपर कि किस तरह से प्रशस्ति में राजा के विषय में लिखा जाता है, राजा की बड़ाई की जाती है। तो दिल्ली के जो सुल्तान है घियासुद्दीन बलबन, इनके प्रेजिंग पर जो संस्कृत में प्रशस्ति लिखी गई है वो बताती है कि किस तरह से ये बहुत बड़े एम्पायर जो कि बंगाल में गौड़ साम्राज्य से लेकर गजनी, यानी जो हमारा ईस्ट में गजनी है अफगानिस्तान में, वहाँ तक ये इनका किंगडम लाई करता है और इस तरह की बातें लिखी जाती हैं। और बहुत यहाँ तक कि बताया जाता है कि जो साउथ इंडिया के किंगडम है, द्रविडियन किंगडम, वहाँ तक इनकी किंगडम लाई करती है। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया है 90% केसेस में क्या होता है, एग्जेगरेशन देखने को मिलता है। इसके पीछे का रीज़न बहुत सिंपल है, क्योंकि राजा के दरबार में ये लोग काम कर रहे हैं, तो अगर ये राजा के विषय में कुछ भी अगर ज़रा सा भी कुछ कम लिखते हैं तो ऑफकोर्स आप इसका परिणाम समझ ही सकते हैं। तो इसलिए 99% केसेज में राजा के बारे में बहुत बढ़ा चढ़ा कर बताया जाता है। हमने लास्ट के लेक्चर में भी देखा था कि, कि लास्ट क्लास के लेक्चर में भी देखा था कि किस तरह से समुद्रगुप्त के विषय में बताया जाता है कि बाकी सभी किंगडम को हरा दिया गया है और ये सबसे बेस्ट है पूरी दुनिया में, इस तरह की बातें लिखी जाती हैं। और मेडिवल इंडिया के केस में भी ये ट्रू है और इतिहासकारों के द्वारा इसे एजेग्रेशन भी बताया जाता है। सो 1318 में अगर आप देखें तो अमीर खुसरो लिखते हैं कि अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग तरह की भाषाएं, बोलियां बोली जाती हैं। अगर आप सिंधी देखें, लाहौरी, कश्मीरी, द्वार समुद्री, तो हमने बात की थी द्वार समुद्रम आज के डेट में कर्नाटक के हेलीबिडू में माना जाता है। और इसी तरह से अलग-अलग जगहों में, जैसे आंध्र प्रदेश में देखें तो तेलंगानी, गुजरात में गुजरी, अलग-अलग जगहों के लोगों के द्वारा अलग-अलग तरह की भाषाएँ बोली जाती हैं। इसके अलावा ये भी बताया जा रहा है, Amir Khusro went on to explain that in contrast to these languages there were Sanskrit which did not belong to any region, यानी एक भाषा संस्कृत थी जो किसी भी पर्टिकुलर क्षेत्र से बिलोंग नहीं करती थी। It was an old language, ये एक प्राचीन भाषा थी। And common people do not know it, only the Brahmans do. So आगे चल के हम लोग पढ़ेंगे भी यहाँ पे कि जब मुगल एम्पायर डिक्लाइन कर जाती है एटीन सेंचुरी में, तो अलग-अलग क्षेत्रों में रीजनल स्टेट में रीजनल किंगडम देखने को मिलते हैं। But years of imperial pain regional rule had altered the character of this region. तो ऑफकोर्स उस टाइम पे जैसे ब्रिटिश भी आना शुरू हो गए थे, तो इन जो क्षेत्र हैं जो अलग-अलग रीजनल किंगडम बनाए जा रहे हैं, इनमें काफ़ी चेंजेस भी देखने को मिलेंगे। Across most of the subcontinent the region were left with the legacies of the big and small states that had ruled over them. तो लेगेसी विरासत भी देखने को मिलती है, जिस तरह के राजा रहते हैं उस तरह की एडोप्शन देखने को मिलती है। This was apparent in the emergence of many distinct and shared tradition in the realms of governance, the management of the economy, elite cultures and language. Through the thousand years between 700 and 1750, the character of the different regions did not grow in isolation. These regions felt the impact of larger pan regional forces of integration without ever quite losing their distinctiveness. यानी यहाँ पे क्या देखने को मिलता है, 700 से 1715 की जो हम लोग बात कर रहे हैं, ये जो अलग-अलग रीजन है वो आइसोलेशन में ग्रो नहीं होते हैं, बल्कि ये इन रीजन्स में जो पेन रीजनल फोर्सेज हैं वो भी प्रभाव डालते हैं, अगल-बगल के रीजन का भी यहाँ पे प्रभाव देखने को मिलता है। नाउ बात करेंगे ओल्ड एंड न्यू रिलीजन्स की। तो जो हमने थाउजेंड ईयर की हिस्ट्री की हम लोग जब बात कर रहे हैं 700 से 1715 तक, तो बहुत सारे बदलाव यहाँ पे रिलीजियस ट्रेडिशन में भी देखने को मिलते हैं। आ, लोगों के विचार धर्म को लेकर के people's believe in the divine was sometimes deeply personal, बहुत बार ये पर्सनल देखने को मिलता है, लेकिन ज़्यादातर ये कलेक्टिव भी देखने को मिलता है। कलेक्टिव इन द सेंस कि, आ, लोगों का एक ग्रुप है जो किसी पर्टिकुलर सुपर, आ, सुपर नेचुरल एजेंसी पर बिलीव करता है और जो कि रिलीजन कहलाता है, और ये क्लोजली कनेक्टेड है सोशल और इकोनॉमिक कंडीशन के साथ भी। और as the social worlds of this group altered so too did their beliefs. तो ऑफकोर्स यहाँ पे बिलीफ में भी चेंजेस देखने को मिलेंगे क्योंकि सोशल ग्रुप में भी बदलाव हो रहा था। It was during this period that important changes occurred in what we call Hinduism today. आज की डेट में अगर आप देखें जिन्हें हिंदुइज्म, हिंदू धर्म के विषय में, तो इनमें भी बदलाव देखने को मिले, जैसे न्यू डाइटीज की वर्शिप, अ, की जाने लगी, अ, कंस्ट्रक्शन किया जाने लगा टेम्पल्स का रॉयल्टी के द्वारा, और ग्रोइंग इंपॉर्टेंस देखने को मिली ब्राह्मण्स, प्रीस्ट और डोमिनेंट ग्रुप सोसाइटी में देखा जाने लगा। और सोसाइटी में अगर आप देखें तो their knowledge of Sanskrit text earn the Brahmans a lot of respect in society. Their dominant position was consolidated by the support of their patrons, new ruler searching for prestige. यानी कहने का अर्थ यह है कि किसी पर्टिकुलर राजा के द्वारा ब्राह्मण्स को सपोर्ट किया जा रहा है और संस्कृत टेक्स्ट के विषय में इनकी जानकारी के कारण इन्हें सोसाइटी में काफ़ी सम्मान मिल रहा था। तो ये जो हम पेट्रोन्स की बात कर रहे हैं ये पर्टिकुलर किसी भी धर्म से किसी भी चीज़ से एसोसिएटेड हो सकता है, और राजा के द्वारा जैसे अगर कोई म्यूजिशियन है तो उन्हें भी पेट्रोन बनाया जाता है, उन्हें सपोर्ट किया जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पेट्रोन का अर्थ यहाँ पे दिया गया है an influential wealthy individual who supports another person, यानी कोई आर्टिस्ट हो गया या कोई क्राफ्ट पर्सन हो गया या कोई लर्नेड मैन हो गया, इन्हें जब कोई सपोर्ट कर, किया जाता है राजा या फिर किसी इन्फ्लुएंशियल पर्सन के द्वारा तो वो पेट्रोन कहलाता है, मतलब संरक्षण बेसिकली। इसी टाइम पीरियड में अगर हम लोग बात करेंगे तो सबसे खास बात आएगी भक्ति के आइडिया की, यानी of a loving personal deity that devotees could reach without the aid of priest और इलाबोरेट रिचुअल्स, यानी बिना किसी रिचुअल्स और मदद के डिवोटी जो है, जो भक्त हैं, वो अपने डाइटी से, डाइटी तक पहुंच सकते हैं। इन चीज़ों की बात की जाएगी भक्ति में, और इसी टाइम पे, इसी टाइम पीरियड में यहाँ पे ओरिजिन देखने को मिलता है भक्ति का।
सो, जिस टाइम पीरियड की बात कर रहे हैं हम लोग, उस टाइम पीरियड में और भी काफ़ी सारे चीज़ें चीज़ों में बदलाव देखने को मिला। अगर रिलीजियस की बात करें तो merchants and migrants first brought the teaching of the Holy Quran Bharat में लेकर के आते हैं सेवेंथ सेंचुरी में। Muslims regard the Quran as their holy book and accept the sovereignty of one God Allah, whose love, mercy and bounty impress all those who believe in him without regard to social background. Of course ये चीज़ हमें पता है, बिना किसी सोशल बैकग्राउंड के यहाँ पे बातें देखने को मिल रही हैं। और बहुत सारे राजा यहाँ पे इस्लाम के पेट्रोन्स हैं and the ulama learned theologian and jurist. तो ये आपको ध्यान रखना है उलमा के विषय में, जो कि लर्नेड थियोलॉजी थियोलॉजियन होते हैं। थियोलॉजियन का मतलब जो धर्म के विद्वान आप कह सकते हैं। And like Hinduism, Islam was interpreted in a variety of ways by its follower. तो हिंदुइज्म की तरह ही यहाँ पे इस्लाम को भी उनके फॉलोअर्स के द्वारा अलग अलग रूप में इंटरप्रेट किया जाता है। There were the Shia Muslims who believe that the Prophet Muhammad son in law Ali was the legitimate leader of the Muslim community and the Sunni Muslims who accepted the authority of the early leader Khalifa of the community. तो यहाँ पे भी डिफरेंसेस हमें देखने को मिल रही हैं शिया मुस्लिम्स में और सुन्नी मुस्लिम्स में। There were other important differences between the various school of law, जैसे हनाफी स्कूल हो गई, सफ़ी स्कूल, ये इंडिया में देखने को मिलता है और ये थियोलॉजी और मिस्टिक ट्रेडिशन का पार्ट है। अगर इतिहासकारों के संबंध में देखें तो ये सिर्फ टाइम को इस तरह से नहीं मानते हैं कि घड़ी और दिन और साल पास हो रहे हैं, ये इस चीज़ को भी देखते हैं कि सोशल या फिर इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन में क्या बदलाव देखने को मिले। जैसे आइडियाज़ में, बिलीफ में, इन चीज़ों में भी बदलाव देखने को मिलते हैं और सोशल कंडीशन में भी बहुत सारे चेंजेस देखने को मिलते हैं। अगर आप नाइनटीन सेंचुरी के मिडिल में देखें तो जो ब्रिटिश हिस्टोरियन है वो भारत के इतिहास को तीन भागों में डिवाइड करते हैं, हिंदू, मुस्लिम एंड ब्रिटिश। और ये जो डिवीज़न है ये इस आइडिया पर बेस्ड है कि जो रूलर्स हैं, जो राजा हैं, वो किस धर्म से अपना संबंध रखते हैं। और ये आप कह सकते हैं बहुत ही सेलो डिवीज़न है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखें तो सोसाइटी, कल्चर, इकोनॉमी, इन पर्सपेक्टिव से कोई बात नहीं की जा रही है। और किस तरह के सब कॉन्टिनेंट, सब कॉन्टिनेंट का अर्थ यानी भारत, भारतीय उपमहाद्वीप में किस तरह के बदलाव देखने को मिले डाइवर्सिटी वगैरह में, इन चीज़ों को भी इग्नोर किया जाता है। सो बेसिकली यहाँ पे जो जिस हिस्टोरिकल डिवीज़न की बात कर रही है, बात की जा रही है, वो 1817 में एक बुक लिखी गई थी जेम्स मिल के द्वारा। और इसी बुक में इस तरह का रेफरेंस देखने को मिलता है कि जो हिस्ट्री है उसे डिवाइड किया गया है थ्री डिफरेंट पीरियड में, हिंदू, मुस्लिम एंड ब्रिटिश में। उस बुक का नाम भी नोट कर लीजिए, स्टेट पीएससी में पूछा गया और इम्पोर्टेंट है। बुक का नाम है a history of British India. 1817 में यह प्रकाशित की गई जेम्स मिल के द्वारा। और इसी में इस तरह की बातें लिखी गई हैं जो कि बहुत ही रिडिक्यूलस हैं और बहुत ही आप कह सकते हैं डीप बातें नहीं, बहुत ही सेलो थिंकिंग है। जिस मिडिवल पीरियड की हम बात कर रहे हैं, जिन हज़ार सालों की, उनमें काफ़ी सारे चेंजेस देखने को मिलेंगे। और therefore describing the entire period as one historical unit is not without its problem. यानी कहने का अर्थ ये है कि जो मिडिवल पीरियड की हम बात कर रहे हैं ये मॉडर्न पीरियड से भी कॉन्टेस्ट, कॉन्टेक्स्ट रखता है और modernity carries with it a sense of material progress and intellectual advancement, यानी दोनों तरह की चीज़ें देखने को मिलती हैं। This seems to suggest that the medieval period was lacking in any changes whatsoever, but of course we know Uh, the, uh, this was not the case.
इन हज़ार सालों में काफ़ी सारा बदलाव देखने को मिलता है इकोनॉमिक रीजन में, इकोनॉमिक प्रोस्पेरिटी आती है, यूरोपियंस के विषय में हम लोग देखेंगे और बहुत सारी चीज़ों में बदलाव आता है। सो नाउ यहाँ पे हमारा चैप्टर होता है ख़त्म और बहुत सारी चीज़ें हमने यहाँ पे देखी। बेसिकली ये ब्रीफ ओवरव्यू था कि क्या-क्या चीज़ें हम लोग आगे देखने को मिल सकती हैं और बहुत ही बेसिक तरीके से इसे रखा गया है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.